Hello everyone, welcome back to my channel again. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है सब अच्छे होंगे और सबकी gardening बहुत अच्छे से चल रही होगी। तो आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ एक टिप्स जिससे आपको विंटर में बहुत सारी फ्लावरिंग मिलने वाली है। तो ये वही क्यारी है जिसमें मैंने बहुत सारे रेन लिली के जो बल्ब्स थे उनको रिपोर्ट किया था और उसमें बहुत खूबसूरत सी फ्लावरिंग भी हुई थी। तो मैंने आधी क्यारी में इन बल्ब्स को जो है रिपोर्ट किया था, तो आप देख ही सकते हैं कितनी अच्छी इसमें फ्लावरिंग हुई थी। तो अब हमारी जो लेफ्ट ओवर क्यारी है उसमें बहुत सारी घास वगैरह ग्रो हो गई हैं और उसमें ये लगा हुआ था परसुलेन। तो मैं इन सब घास को और इन सबको क्लीन कर, करने के बाद और परसुलेन को भी मैंने हटा दिया है, उसको किसी और पॉट में मैं शिफ्ट कर दूँगी, वो भी एक flowering plant है। तो इन सब चीज़ों को हटा के मैं लगा रही हूँ इसमें गुलदाउदी की कटिंग, क्योंकि गुलदाउदी के फ्लावर मेरे सबसे फेवरेट हैं और बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग होती है और उसका जो फ्लावर होता है वो लगभग एक मंथ तक ब्लूम रहता है। तो देखिए ये क्यारी में मेरे तुलसी जी भी उगाई हैं, तो इनको भी मैं हटाकर किसी पॉट में अच्छे से शिफ्ट कर दूँगी और मैं किसी भी प्लांट को फेंक नहीं रही हूँ। और ये मेरा प्लांट था जामुन का, जो कि खुद से ग्रो हो गया था, मैंने इसको नहीं हटाया था। लेकिन क्यारी में जो जगह है वो बहुत कम है, मतलब ये क्यारी जो है वो ज़्यादा गहरी नहीं है, इसीलिए ये प्लांट जो है वो अच्छे से डेवलप नहीं हो पा रहा। तो मैंने इसको भी हटा दिया है और इसको भी मैं पॉट में शिफ्ट कर दूँगी। बड़े बूढ़े जैसे लोग बोलते हैं कि हरे भरे प्लांट को हमें नहीं काटना चाहिए और उसको नहीं उखाड़ना चाहिए, तो मैंने इससे उखाड़ तो दिया है, लेकिन मैं इसको दूसरे पॉट में शिफ्ट ज़रूर कर दूँगी और इसको फेंकूँगी नहीं। तो देखिए मेरा बेटा भी मेरी हेल्प करा रहा है। तो gardening बहुत ज़रूरी है, जिससे आपके बच्चे भी आपके साथ लगे होंगे तो उनका भी जो है इंटरेस्ट इसमें बढ़ेगा। तो चलिए हम अपनी क्यारी को बिल्कुल क्लीन कर लेते हैं और इसमें थोड़ी सी कंपोस्ट मिला लेंगे तो हमारी जो सॉइल है वो अच्छी हो जाएगी। उसके बाद ये देखिए गुलदाउदी का ही पॉट था जो कि बंदरों ने गिरा के पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर दिया है, स्पॉइल कर दिया है इस गमले को। तो मैं इसी में से छोटी छोटी सी कटिंग्स लूँगी और कटिंग्स लेकर नीचे से जो बॉटम एरिया से जो ड्राई लीव्स हैं और जो लीव्स हैं उनको हटा के इसकी कटिंग हम इसमें लगा लेंगे। तो देखिए लास्ट ईयर के फ़ोटोज़ हैं, कितने प्यारे फ्लावरिंग लग रही है ना। तो ये हम लोगों ने फ़ोटो सेशन किया था, क्योंकि फूल देख के तो बहुत ज़्यादा खुशी होती है, तो फ़ोटोज़ खींचना तो बनता है। तो ये देखिए मैंने उसमें से बहुत सारी कटिंग्स को ले लिया है। अब मैं इन क्यारी में इस कटिंग्स को लगभग एक एक ब्लान की दूरी पर लगा दूंगी अपने हाथ से नाप के, और थोड़ी दूरी पर ही लगाना है क्योंकि जब ये कटिंग्स ग्रो होंगी ऊपर तो ये घनी हो जाएंगी। तो हम सारी कटिंग्स को लगा देंगे। और अभी चल रहा है रेनी सीज़न, तो इस इसीलिए ये सारी कटिंग्स हमारी ग्रो हो जाएंगी और हम मेरी कटिंग्स का रिज़ल्ट हंड्रेड परसेंट रहता है। मैंने हमेशा जब भी कटिंग्स लगाई हैं वो पूरी तरीके से ग्रो हुई हैं। और मैं किसी भी तरीके के रूटिंग हार्मोन या किसी भी केमिकल का यूज़ नहीं करती हूँ प्लांट्स के लिए। मैं जो भी gardening करती हूँ वो बिल्कुल ऑर्गेनिक होती है और जो नेचुरल चीज़ होती हैं उनको यूज़ करती हूँ। रूटिंग हार्मोन अगर आपको यूज़ करना है तो आप एलोवेरा का यूज़ कर सकते हैं और सॉइल में फंगी साइड मिलाने की जगह आप हल्दी का यूज़ कर सकते हैं, वो बहुत अच्छा ऑप्शन होता है। तो आपकी सॉइल में कभी भी फंगस नहीं लगेगी। तो देखिए सारी कटिंग को लगा के अब मैं पहले वाटरिंग कर रही हूँ और इसमें एक ही बार वाटरिंग करूँगी। उसके बाद ये जो सॉइल है मॉइस्ट रहेगी क्योंकि रेनी सीज़न चल रहा है और तेज़ धूप निकलती नहीं है, तो इसीलिए ये जो है वो कटिंग्स हमारी ग्रो हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स चल रहा है अभी सितंबर का महीना और हमारे गणपति बाबा आ गए हैं और मैं उनकी मूर्ति हर साल अपने पूजा घर में स्थापित करती हूँ। उसके बाद जब वो जाते हैं तो उनका विसर्जन भी करती हूँ, लेकिन मूर्ति को कभी भी मैंने परचेज़ नहीं किया क्योंकि वो पीओपी की बनी हुई होती हैं और अच्छे से डिज़ोल्व नहीं होती हैं। तो मैं जो मूर्ति है वो बना रही हूँ बना रही हूँ टेरिकोटा क्ले की, जो कि पानी में अच्छे से डिज़ोल्व हो जाती है, तो गणपति विसर्जन भी ठीक रहता है। इसी वजह से मैंने जो नॉर्मल सॉइल होती है, जो आप किसी जो कुम्हार होते हैं उनसे जाकर भी ले सकते हैं मिट्टी, वो दस या बीस रुपए में आपको वो बनी बनाई मिट्टी दे देंगे, आपको मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। अदरवाइज़ आप मिट्टी को अच्छे से पीट के उसको पाउडर के फॉर्म में लाकर उसको छान लीजिए ताकि उसमें कोई भी गांठ वगैरह ना हो। उसके बाद उसको एक रात के लिए गीला कर दीजिए और सुबह उसको किसी कपड़े में लटका दीजिए अच्छे से। उसके बाद उसको आटे की तरह अच्छे से मार लीजिए तो हमारी जो क्ले है वो बन के रेडी हो जाएगी। तो देखिए मैंने एक छोटी सी कोशिश की है गणपति बप्पा बनाने की। तो मैं सभी से रिक्वेस्ट करूँगी कि अपने हाथ से ही क्ले से, आप मिट्टी से अपने भगवान जी बनाइए, क्योंकि हमारे धर्म में ये जो मिट्टी का है वो बहुत महत्व है और उससे ही हम अपने जो भगवान हैं उनको हमेशा बनाते हैं और वो ही सबसे ज़्यादा पूजनीय होती है। तो देखिए छोटी छोटी सी डिटेल ऐड करके हम अपने गणपति बाबा की जो आइडल है वो पूरी कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद मैंने इसके ऊपर किया है पेंट, और पेंट करने के लिए मैं अक्रेलिक कलर का यूज़ कर रही हूँ जो कि हार्मफुल नहीं होते हैं और अच्छे से बाद में डिज़ोल्व भी हो जाते हैं, परमानेंट कलर नहीं है ये। तो इसलिए मैं सबसे पहले इनके ऊपर मैंने वाइट कलर से पेंट किया है और आइडल अच्छे से ड्राई हो जाए उसके बाद ही आपको पेंट करना है, अदरवाइज़ जो मूर्ति है वो खंडित हो सकती है। तो इस तरीके से मैंने इसके ऊपर पेंट करके एक प्यारी सी मूर्ति बना ली। फ्रेंड्स मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं होता है तो इसको मैंने एक दिन में ही तैयार किया था बनाकर। अगर आपके पास टाइम हो तो दो तीन दिन लगाकर अच्छे से इसको तैयार कीजिए तो बहुत अच्छी सी लगेगी ये देखने में। और बनने के बाद ये मुझे तो बहुत खूबसूरत लगी थी, क्यूट से लग रहे थे मेरे गणपति बप्पा। तो आप भी कमेंट करके बताइए आपको कैसे लगे। और इन पे जो कलरिंग है वो आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं, जो भी कलर्स आपको पसंद हो। तो मुझे तो कॉम्बिनेशन ये पसंद आया। तो फाइनल लुक आप देखिए कैसे लग रहे हैं हमारे बप्पा।
तो फ्रेंड्स, हमारे बप्पा का रूप आपको कैसा लगा तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए, मैं कटिंग्स का अपडेट दे रही हूँ आपको। लगभग एक हफ़्ते बाद ही हमारी कटिंग्स जो हैं वो चल गई हैं। कुछ कटिंग्स जो हैं वो देखने में ख़राब सी लग रही हैं, तो अभी हम इनको निकालेंगे नहीं, इनको ऐसे ही लगा रहने दीजिए। देखिए, फिर से एक हफ़्ते बाद का मैं आपको अपडेट दे रही हूँ। दो दिन तक हमारे यहाँ पे बारिश कंटिन्यू चलती रही, तो जिससे ये कटिंग जो मरी हुई आपको पहले दिखाई दे रही थी वो कटिंग्स तो अब दोबारा से ज़िंदा हो गई हैं, यानी कि फिर से ग्रो हो गई हैं। तो इसीलिए मैंने बोला था इनको आप हटाना नहीं। तो कुछ कटिंग्स जल्दी से ग्रो हो जाती हैं, कुछ कटिंग्स को टाइम लगता है, तो हमें पहले इनको उखाड़ के नहीं फेंकना है, थोड़ा वेट करना है, पेशेंस रखना है, उसके बाद ये जो है वो ग्रो हो जाएंगी। तो इस तरीके से कटिंग लगाते रहिए ताकि आपको इस तरीके की फ्लावरिंग मिल सके। तो ये मेरी वीडियो है लास्ट ईयर की, जिसमें बहुत सारी मैं फ्लावरिंग आपको दिखा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए प्लांट के साथ। तब तक के लिए good bye, happy gardening, thanks for watching.